राधिका आफिस के बाद घर जा रही थी, तभी उसे लगा कि कोई उसका पीछा कर रहा है, वो वहां से भागने लगी, दोड़ते दोड़ते राधिका एक बंद घर के पास आ जाती है, बाहर लिखा होता है, परचाई से बात मत करना, राधिका अंदर चली जाती है, अंदर क काफी दरावनी होती है वह घर में काफी आवाज लगाती है कोई है कोई है कभी उसे पिछेसे किसी की आवाज आती है ख़बढाव नहीं मेरों यहाँ बहुं वह असल में राधिका की ही परचाई होती है। राधिका को याद आता है, घर के बाहर लिखा हुआ था, परचाई से बात मत करना। दर के मारे राधिका उसे कहती है, मुझे बचाओ। इतना कहते ही, राधिका एक परचाई में बदल जाती है। दरसल वह परचाई श्रापित होती है, जो यहां कई सालों से कैध होती है. उस परचाई की जगह अब राधिका वहां कैध हो जाती है, जब तक कोई और उससे बात ना करे.